तो फेंड आज के इस वीडियो में हम रिविव्यू कर रहे हैं मार्ती सुजू की S-Preso BXI+. फेंड इस रफ प guerre tol में आती है. तो फेंड इस वीडियो में पूरा डेटेल रिविव्यू करेंगे, तो फेंड आप फेंड से देख सकते हैं गाड़ी को, गाड़ी देखने में ही बहुत सांदर लग रही हो फेंट इसका जो बंपर है बंपर काफी बड़ा दिया गया है इसमें तो सामने आपको सुजूगी का लोगो मिल जाएगा साइड में आपको क्रॉमफिनस मिल जाएगी और जी आपको नॉर्मल हैट लेंप मिलेगे इसमें इंडिकेटर दिया गया है साइड में नीचे आपको फॉग लेंप का आप्सन नहीं मिलेगा तो फिर्ण बिलेक कलाल में इसका बंपर दिया गया है देख सकते हैं फ्रंट में आपको एक वासर और दो वाईपर मिल जाएंगे तो फ्रंट देख सकते हैं गाड़ी को गाड़ी अल्टो से बड़ी लग रही है फ्रंट से इस प्रोफाल लोग देख सकते हैं गाड़ी का फ्रंट इसमें 990cc का पेटल इंजिन मिलता है BS6 के साथ टायर देख सकते हैं MRF के टायर दिये गए हैं इसमें आपको alloy भील नहीं मिलेंगे भील कबर मिल जाएगा ये इंडिकेटर दिया गया है साइड में बॉड़ी का लैड़ और वीम मेनुल एजेस्टेबल रूप देख सकते हैं एंटिना दिया गया है ये डूर हैंडल बॉड़ी का लैड़ के साथ नीची फिनिस दी गई है बलेप और सिल्वर में ये रियर टायर तो फ्रेंड आप देख सकते हैं गाड़ी को इस साइड प्रोफाल लुक देख सकते हैं और बैक प्रोफाल लुक ये रिफ्लेक्टर दिये गए हैं पारकिंग सेंसर नीची से देख सकते हैं गाड़ी को इस सुजूकी का लोगो मिल जाएगा उबर भी आपको क्रोम फिनिस मिल जाएगी फ्रेंड इसके बूट स्पेस की बात करें तो इसमें 270 लीटर का बूट स्पेस मिलता है एस्पेसो की बेजिंग ये इस टॉप लेंब इसमें आपको रियर वाइपल नहीं मिलेगा तो फ्रेंड आप साइट प्रोफाल लोग देख सकते हैं गाड़ी का तो फ्रेंड अगर आपको ये वीडियो पसंद रहा है तो हमें चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और अगर आपको नई नहीं गाड़ी का वीडियो देखना है तो हमें कमेंट वक्स में बता सकते हैं अगर आपको कोई नहीं गाड़ी का रिवियू देखना है तो उस पर ह आपको हमेशा नई नई गाडियों का रिव्यू मिलेगा तो हमाई चैनल को ज़रू से सब्सक्राइब करें तो फ्रेंट देख सकते हैं गाड़ी को गाड़ी देखना में बहुत ही सांदार लग रही है दोर पर भी आपको क्रूम फिनेस मिल जाए भी साइट प्रूफाल लोग देख सकते हैं गाड़ी का यह है इसकी की इसी से आप लॉक और अनलॉक कर सकते हो और दूसरी की आपको नॉर्मल मिलेगी यह रेमोर्ट की मिलेगी आपको तो आप चलते हैं गाड़ी के अंदर तो आप डूर देख सकते हैं बिलेक कलर में बिलेक कलर में आपको डूर हैंडल मिलेगा यह आपको बूर्टल रखने के लिए उस साइट में स्पीकल दिया गया है यह कुछ इस्पेस इससे आप मिलर को एजजेस्ट कर सकते हो तो फेंड देख सकते हैं गाड़ी को यहां से आप सीट को एजजेस्ट कर सकते हो यह पैडल दिये गया है यह कुछ स्पेस यह एसी के वैंड शिल्वर निस के साथ यह सीट देख सकते हैं सीट की कॉलिटी काफी अच्छी दी गई है तो अंदर से गाड़ी का लुक बहुत ही सांदार दिया गया है तो इंटीरियर देख सकते हैं फेंड इसका तो फेंड सामने से इंस्टुमेंट कलश्टा हटा के बीच में दे दिया गया है देख सकते हैं यह सी के कंट्रोल दिये गया है आपको पावर विंडो के कंट्रोल दिये गया है यह आपका इंस्टुमेंट कलस्टर एसी के बेंट्स दिये गये हैं डैसबोर्ट बिलेक कलर में यह स्ट्रेंग इस्ट्रेंग पर आपको कंट्रोल मिलेंगे दूसरी साइट कंट्रोल नहीं दिये गये हैं साथ में सुजुकी का लोगो यह हेड्लेंब के कंट्रोल यह वाइपर के इसमें आपको डूगल एयरवेक मिल जाएंगे यह चायरजिंग सॉकेट यह कुछ स्पेस कप होल्डर फायप मैनुल ट्रांसमीशन यह हैंडब्रेक यहां पर आपको आम्रेस्ट नहीं दिया गया ह कुड़ाइवासाइड दोल देख सकते हैं फ्रेंड इसमें आपको सेवन इंच का डिस्पेले दिया गया है एलेडी जिसमें आप आईडियो वीडियो सुन सकते हैं एक गलॉब बॉक्स एक पावर विंडो के कंट्रोल बीच में आपको हजार लाइट का कंट्रोल आपके संवाइजर इसमें आपको मिरर नहीं मिलेगा दोनों में आपको मिरर नहीं दिया गया है फ्रेंड एक केविंग लेम एक मिरर यह हैंडल दिये गया है तो रियर का लोग देख सकते हैं फ्रेंड आप गाड़ी बाकर में बहुत ही अच्छी लग रही है अंधर से तो फेंड इसमें आपको 27 लीटर का हिूल टेंक मिलेगा तो चलते हैं अब रियर सीट पर फेंड रियर में पावर वेंडू का आप्षन नहीं है मैनुल आपको हैंड से करना पड़ेगा देख सकते हैं फ्रेंड नीची कुछ भी स्पेस नहीं दिया गया है यह ट्रे दी गई है तो अंदर से देख सकते हैं फ्रेंड गाड़ी को फेंड आप इस पेस देख सकते हैं इस पेस अच्छा है इसमें तो फ्रेंड इंटिरियर कर लोग देख सकते हैं काफी अच्छा दिया गया है इसमें तो फ्रेंड एक बार अच्छे से इंटिरियर कर व्यू ले लीजिए पूरा देख सकते हैं फ्रेंड क्योंकि सबसे में इंटिरियर ही रहता है जिससे गाड़ी और भी लगजरी लगती है तो इंटिरियर दखाना बहुत ही जरूरी है यह ट्रे है प्रेंड इसमें आपको 989CC का पेटॉल इंजन मिलेगा बीस-6 के साथ इसमें सिर्फ पेटॉल इंजन आता है इसमें आपको डीजल कॉप्सन नहीं है फ्रेंड इसमें आपको 270 लीटर का बूट स्पेस में लेगा गाड़ी दीवाल के किनारे खड़ी हुई है तो इसका बूट उपन नहीं का सकते कूड ड्राइबर साइड गेट फ्रेंड इसकी X-room प्राइस की बात करें तो इसकी X-room प्राइस है 4,56,000 रुपई MP के प्राइस है फ्रेंड MP-76 पुर के फ्रेंड पूरी गाड़ी का लोक देख सकते हैं और फेंड आपको कोई भी गाड़ी का अगर रीवी देखना है तो हमें कमेंट वक्स में बता सकते हैं और फेंड इसके माइलेज की बात करें तो इसमें आपको माइलेज मिल जाएगा 21.7 पर किलोमीटर तो फेंड फुड़ देख सकते हैं गाड़ी का फेंड वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब जरू करें मिलते हैं एक नई रिवीव पर